Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh प्यारे बच्छो आज हमारे टिवी क्लास का सबक नंबर पाँच तौसी जापते इसका मुताला करेगे हमें कुछ तौसी के जापते जो प्रैमरी लेवल पर पढ़ाए गए वो याद होगे मैं उका यादा करा दू पहला जापता बेसिक फर्मला होता है एकी कुवद्दो मनफी बी की कुवद्दो बराबर ए जमाबी एक कॉस में ए मनफी बी अगले कॉस में ये जापता सभी को याद होता है दूसरा जापता होता है ए जमाबी कॉस की कुवद्दो बराबर एक और जाफ्ता होता है तीसरा यह तीन जाफ्ते बहुत ज्यादा बैसिक है जो हमें जनरली हर बच्चे को हर तालिव इल्म को यह जाफ्ते याद होते है हम इसके बाद का अगला टॉपिक जो है एक्स जमाए और एक्स जमाबी इसका जो तौसीता जाफ्ता है उसका हम मुताला करेगे एक्स जमाए और एक्स जमाबी यह जो जाफ्ता है तौसीता इसका हम मुताला करने वाले हैं इस लेसन में बहुत important है यह अगर यहाँ पर देखा जाए तो पहले bracket में होता है x जमा यह अगले bracket में होता है x जमा भी यहाँ से एक जाबता बना कर बताते हैं आपको यह x से इस पूरे bracket को जरब दी जाएगी तो यह हो जाएगा x ब्रैकेट में x जमा भी अब यहाँ पर बच गया जमा ए फिर जमा ए से इस पूरे bracket को हम जरब देगे तो यह हो जाएगा x जमा भी अब x से अगर हम bracket आफ करें तो x जरब x होता है x की वर्दो यह b से x को जरब अगर करें तो हो जाएगा x भी इसी तरीके से यह जमा की अलामत एस इस होती है इस a से x को अगर हम जरब करें तो यह हो जाता है a x और इस a से b को अगर जरब करें तो यह हो जाएगा a b इस दोनों के दर्मियान कोई अलामत नहीं है a b के दर्मियान इसलिए हम इसे इस तरह भी पर सकते a जरब b यह x की खुए दो एस इडिज होता है यह मजबत की अलामत यहां पर अगर हम देखें तो x मुश्तरिक है x को हम बाहर लिख लेगे तो ब्रैकेट में जो बचेगा वो होगा a जमा b और यह x बाहर और यह हो जाएगा a जरब b तो आपको यह दापता याद रखना है कि एक ब्रैकेट में x जमा a है और अगले ब्रैकेट में अगर x जमा b हो तब जो जापता बनता है तोसी का जो हम यहां पर इस्तिमाल करेंगे वो होगा X की कुवद दो जमा ए जमा भी ब्रैकेट में X बाहर जमा ए जरब भी इसी तरीखे का एक फर्मूला दस्वी क्लास में भी आता है जहां पर A और B की जगे हम इस्तिमाल करते हैं जमा बीटा यहां पर जजरो का मजमुवा कहलाता है और यहां पर जरब बीटा जजरो का हासिले जरब मश्क 5.1 का पहला सवाल है तोसी कीजिए इन जाबतों की हमें तोसी करना है यह सवाल है हमारा जो जाबता हमने अभी पढ़े उसका इस्तिमाल करकी पहले ब्रैकेट में है ए जमा दो अगले ब्रैकेट में है ए मन्फी ए जाबता अभी आपने पढ़े पहले ब्रैकेट में एक्स जमा ए अगर हो दूसरे ब्रैकेट में एक्स जमा भी हो तो हम उसे लिख सकते X की वद्दो जमा, A जमा भी, X जमा, A जरब भी इसी जाफ्ते का हमें इस्तमाल करना है इसके बाहर कुछ दूसरा जाफ्ता इस्तमाल नहीं करना है डारेक्ट ये इस सूरत में दिया हुआ है उसे इस सूरत में लिख लेगे यहाँ से हम जवाब स्टार्ट करेगे पहला लिखेगे A जमा दो, A मनफी, A बरावर इन दोनों में ये A मुश्तरिक है जो हमारे जाफ्ते के हिसाब से X होगा और ये A होगा ये B होगा तो जाफ्ते के हिसाब से पहले आता है X की वर्दो और X की जगे हमारे जाबते में इस्तेमाल हुआ यहां पर हमारे सवाल में इस्तेमाल हुआ A तो यह हो जाएगा A की वर्दो फिर जमा की अलामा उसके बार हमारे पास में लिखा हुआ है A जमा भी तो यहां पर A की जगे लिखा हुआ है दो जापते में जमा हैं तो हम लिखेगे जमा लेकिन B की कीमत यहां पर मनफी है इसलिए उस मनफी एक को भी लिखा जाएगा और ब्रैकेट बन कर देगे और उसके बार लिखेगे एक्स एक्स की जगे हमारे पास में है स्मॉल ए फिर जमा और तीसरी बार लिखा जाता है जापते में ए जरब भी एकी जगे हमारे पास में हैं दो जरब बी की कीमत हमारे पास होती है मनफी ए मनफी है इसलिए ब्रैकेट में लिखा जाएगा ये एक ही वद्व दो as it is रहेगा ये जमा ये हो जाएगा दो जमा और मनफी के अगर जरब की जाए तो मनफी में तब्दील हो जाएगा अलामत plus minus होता है minus a as it is a small a जैसा का वैसा ये plus और ये minus फिर हो जाएगा minus और दो एका होता है दो और अगली बार हम यहाँ पर लिखेगे के ए जमा दो पहले ब्रैकेट में ए मनफी ए अगले ब्रैकेट में इसकी तौसी होती है एक इक वद्दो मजबह दो में से एक अगर कफरीग करें तो बचेगा एक एक लिखा नहीं जाता है इसलिए ए डायरेक्ट लिख दिये हमने और और उसके बाद मनफीर दो यसी जाप्ते का इसक sophomore करके टाउसी करना है। वरण हम याए से इस ब्रैकेट को जरब Outdoor से इस ब्रैकेट ‫जमा ए मनफीर दो इसके बाद एक और सवाल में करा देता हूँ अगले कोश्यन है किताब का पाच वा है और मेरा दूसरा कोश्यन पहले ब्रैकिट में तीन एक्स जमा चार वाई दूसरे ब्रैकिट में तीन एक्स जमा पाच वाई इसकी तोसी खरेगे जवाब यहां से स्टार्ट करते हम पहले ब्रैकिट में है तीन एक्स जमा चार वाई और अगले अइक्स", जमाँ, पाच वाय, फिर वही जाफता इस्तिमाल करना, हमें पहले ब्राक्ष में A जमाँ , पहले ब्राक्ष में A जमाँ एझसेओ, जो बराबर होता है, Q jut wymog, जमाँ ब्राक्ष में A जमा एक्स जमाँ, A जरब B. इस जाप्ते का इस्तेमाल करके इसको अग्छी हाल करना है यहां पर एक्स की जगे इस्तेमाल हो रहा है 4्य व्य गिक्ही जगे इस्तेमाल हो रहा है पांचवाई चुक्छारओ ऑजाए मतीने जयआफ़ों धी ज मुजार फिर त्य करने हुआ है पिर जमा एक ही कीमत है चार कीमत है पांच वाइए पर इस ब्रैकेट को आफ करेंगे यह वो जाएगा तीन का मुरबा नौ एक्स-काम-्रभाएक्स की कुवत दो जमा चार और पाच होता है नव वाई जरब तीन एक्स जमा ये चार पजे होता है बीस वाई जरब वाई होता है वाई की कुवद्दो तो जो सवाल था कि तीन एक्स जमा चार वाई अगले ब्रैकेट में तीन एक्स जमा पाच वाई इसकी तौसी होगी नव एक्स की कुवद्दो जमा नव तिया सक ताइस एक्स वाई जमा बीस वाई की कुवद्दो यह इस एक्सराइस का दूसरा वोशन था एक और करा देतें टोटल एक्सराइस में नव सवाल आता है जिसमें से टीन मैं करोगा और यह ज्यों प्रैकेट में इसको तौसी करना है है हिल करना है यहां से हमारा जवाब शुरू करेगे तो पता है आपको पहले आता है X की कुवद दो तो X की जगे हमारे पास लिखा हुआ है एक बटे वाए तो वो हो जाएगा एक बटे वाए ब्रैकेट की कुवद दो जमा उसके बाद आता है ए जमा बी तो A की कीमत है चार जमा बी की कीमत है منबी 9 इसलिए बड़ा ब्रैकेट और छोटा ब्रैकेट दोनु ब्रैकेट हमने इस्तमाल किये उसके बाद है X एक्स की वैल्यू है एक बटे वाए इनके दर्म्यान में कोई अलामत नहीं इसका मतलब यह है कि इनके दर्म्यान में जरब की अलामत होती है उसके बाद आता है जमा ए जरब भी एकी कीमत होती है चार जरब पी की कीमत होती है मन्फी नौ एक का मुरब्बा एक होता है वाई का मुरब्बा हो जाएगा वाई की कुवत दो यह होगा मजब़त यह सिंपल ब्रैकेट ये चार, ये प्लस, माइनस होता है, माइनस, नुँ ऐस इज, जरब, एक बटे वाई, भी जैसा का वैसा, ये जमा, ये है तफरीक, जमा तफरीक, बराबर होता है, तफरीक, चार, नमा होता है, चटिस, अगली बार, अगले स्ट में, फिर एक बटे वाई की खुद, दो ऐस इस रहेगा, ये है मजबत, चार में से नुँ अगर हम तफरीक करें, तो बचेगा, मनफी पार, छोटे अदद से, अगर बड़ा अदद तफरीक किया जाए, तो जवाब हमेशा, नफी में आता है, मनफी में, जरब, एक बटे वाई, मनफी चप्तेस, एस इज, जो हमारा स सवाल था, वो था, एक बटे वाई, जमा चार, पहले ब्रैकेट में, अगले ब्रैकेट में, एक बटे वाई, मनफी नव, इसकी तोसी हो जाएगी, तरावर, एक बटे वाई की खुद दो, ये प्लस, ये माइनस होता है, माइनस, ये पाच एका, पाच, बटे नसब दुआ का वाई, मनफी 36, यहाँ पर ये पहली एक्जरसाइस, हमारे तोसी के जाबते की मकमल होती है,